राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बहुत ही अचूक वशीकरण उपाय बताने वाले हैं, सम्मोहन आपको बताने वाले हैं, जिससे कि आप किसी भी व्यक्ति को अपनी तरफ सम्मोहित कर सकते हैं। दोस्तों, ये ऐसा मंत्र है जिसके उच्चारण मात्र से उस व्यक्ति का सम्मोहन हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपका पति आपकी बिल्कुल भी नहीं सुनता है, आप बहुत से उपाय करके थक चुके हैं, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, इस उपाय को आप किसी भी दिन में कर सकते हैं। केवल आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको नॉनवेज या फिर अगर आप अपनी पत्नी के लिए कर रहे हैं तो मतलब ड्रिंक वगैरह करके नहीं करना है। इसी बात का बस आपको ध्यान रखना है। आप दिन में, रात में किसी भी समय पर इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें आपको देखिए उस व्यक्ति का कपड़ा लेना है, यानी यूज़ करा हुआ आप रुमाल ले सकते हैं, पर इतना ध्यान रखें कि वो कपड़ा यूज़ करा हुआ होना चाहिए। और उनके पैरों की या चप्पल के नीचे जो मिट्टी लगी होती है, थोड़ी सी आपको पैरों के नीचे की मिट्टी लेनी है, यानी आप आपको थोड़ी सी देखिए पैरों के नीचे की मिट्टी लेनी है। आप चप्पल में से झाड़ कर थोड़ी सी मिट्टी ले सकते हैं। आपको उस मिट्टी को उस कपड़े में रख देना है और उसमें आपको दो गांठ लगानी है। एक गांठ पे आपको अपना नाम लेना है और जब दूसरी गांठ लगा रहे हैं तो आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप उपाय कर रहे हैं। आपको केवल 11 मिनट निकालने हैं। 11 मिनट तक आपको एक मंत्र का जाप करना है। इसमें मंत्र की देखिए संख्या नहीं है, आपको केवल 11 मिनट तक मतलब उस व्यक्ति का ध्यान करना है। उसका जितना अधिक आप ध्यान करेंगे, आप सोचेंगे कि वो व्यक्ति बस आपके सामने बैठा है, मतलब इतना स्पष्ट आपको उसका चेहरा बना लेना है अपने दिमाग में और उसको वश में करने का आपको विचार करना है। और इस मंत्र का आपको जाप करते रहना है 11 मिनट तक। दोस्तों, अगर आपने अपने जीवन में ये 11 मिनट निकाल लिए तो यकीन मानिए उस व्यक्ति का इतना ज़्यादा सम्मोहन हो जाएगा कि वो आपसे बात किए बिना आपके लिए वो तड़पने लगेगा। वो आपके लिए कैसे आपसे बात करूं या किस तरह से आपके नज़दीक आऊं, इस तरह से उसके मन में विचार उत्पन्न होने लगेंगे इस उपाय को करने मात्र से। दोस्तों, आपको 11 मिनट तक इस मंत्र का जाप करना है, उस व्यक्ति का नाम बोलना है, सम्मोहनम हूँ फट स्वाहा। यानी जैसे कि आप मान लीजिए उसका नाम है मोहन, मोहन सम्मोहनम हूँ फट स्वाहा। इस मंत्र को आपको 11 बार मतलब जाप करना है। अगर पति अपनी पत्नी के लिए कर रहा है, अपनी प्रेमिका के लिए कर रहा है, तो उसका नाम लेना है और इस मंत्र को बोलना है 11 मिनट तक। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको मतलब उस कपड़े को अपने पास ही रखना है।
24 घंटे आपको अपने पास रखना है और उसके बाद उस मिट्टी को आपको उस कपड़े को किसी भी बहते हुए पानी में विसर्जित कर देना है। देखिए, बड़े शहरों में मतलब नदी नाले होते हैं तो आप जो बड़ा नाला होता है, जो बहता हुआ हो मतलब रुका हुआ ना हो, बहता हुआ जो नाला होता है, उसमें आपको डाल देना है। यकीन मानिए, इतना करने मात्र से वो व्यक्ति आपके लिए इतना तड़पने लगेगा, आपसे बात किए बिना रह नहीं पाएगा, आप, आपके करीब आने के लिए वो तड़पने लगेगा। दोस्तों, इतना अचूक ये वशीकरण है, ये तांत्रिक मंत्र मैंने आपको बताया है, जिसको करने मात्र से वो व्यक्ति आपकी तरफ़ सम्मोहित होने लगेगा। तो दोस्तों, इस उपाय को ज़रूर करें। अगर आपका पति, आपका प्रेमी, आपका मतलब अगर आपकी पत्नी आपकी तरफ़ ध्यान नहीं देती है तो पति भी कर सकता है, पत्नियाँ भी अपने पति के लिए कर सकती हैं। बस इसी बात का ध्यान रखना है कि जिस व्यक्ति के लिए कर रहे हैं, अगर उसी का कपड़ा मिल जाए और उसी के पैरों के मतलब मिट्टी मिल जाए तो सबसे ही श्रेष्ठ है। बस इसी विधि से आपको करना है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।